Hello friends, welcome back to channel jkautowap. आज के टाइम में टेक्नोलॉजी बहुत ही ज़्यादा एडवांस हो चुकी है और हर चीज़ के लिए नई नई मशीनें आने लगी हैं। एग्रीकल्चर में भी पहले जो tractors आया करते थे उससे कहीं ज़्यादा एडवांस्ड tractors और मशीनरी आज के टाइम में आ चुकी है। इंडिया में tractors की मार्केट में स्वराज, माजदा और महिंद्रा का अपना नाम है, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट में John Deere एक बहुत ही बड़ा ब्रांड है। इंडिया में भी इसके tractors और गाड़ियाँ मिलती हैं, लेकिन उतनी ज़्यादा पॉपुलर नहीं है जितनी कि फॉरेन मार्केट में है। अभी के टाइम में तो छोटे छोटे tractors भी आने लगे हैं जिन्हें हाथ से चलाया जा सकता है। लेकिन आज के वीडियो में मैं आपको दुनिया का सबसे बड़ा tractor दिखाने वाला हूं। इस tractor को ओरिजिनली नाइनटीन नाइंटी फाइव में बनाया गया था और उस ज़माने में पेट्रोल और डीजल की जगह कोयले की गाड़ियां भी चलती थी। लेकिन अभी के टाइम में इस tractor को फिर से रिबिल्ड किया गया है एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने के लिए। ये लोग बहुत सारे प्लॉट्स को एक ही बार में जोत रहे हैं। यहाँ पर इस tractor को रिबिल्ड करने के लिए खर्चा भी तगड़ा आया है, करीब सात से आठ करोड़ रुपए का खर्चा है इस tractor को फिर से बनाने के लिए। और यहाँ पर अभी के टाइम में इस tractor को ऑपरेट करने के लिए करीब चौवालीस आदमी काम कर रहे हैं और इस tractor को लीड कर रहे हैं कोरियन एंडरसन, जिन्होंने इस tractor को फिर से रिबिल्ड किया है। और इस tractor और इसके steam engine को रिबिल्ड करने के लिए इन्होंने अपनी ज़िंदगी के करीब दस साल दे दिए ताकि हिस्ट्री को फिर से दोहराया जा सके। इंडिया में तो छोटे tractors का ज़्यादा इस्तेमाल होता है, लेकिन बाहर की कंट्रीज़ में बहुत ही बड़े बड़े खेत होते हैं और वहाँ पर कुछ इसी तरह की बड़ी बड़ी पावरफुल मशीनरीज काम में लाई जाती हैं, लेकिन वो आज के टाइम में थोड़ी मॉडर्न है। लेकिन ये वाला tractor steam engine पे चल रहा है और एक साथ चौवालीस हल को साथ में खींच रहा है और इन्होंने इसका वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना दिया है। तो चलिए दोस्तों, अब आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको ये tractor कैसा लग रहा है और आपको ऐसे ही न्यू न्यू वीडियोस चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा।